Hey guys, welcome back. तो काफ़ी बड़ी news है। तीन महीने से जो चीज़ हम रिक्वेस्ट कर रहे थे WazirX के साथ कि आप अपनी प्रूफ ऑफ रिजर्व की ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट पब्लिश कीजिए, एक ऐसी रिपोर्ट जिसको लेके तीन महीने से WazirX ने काफ़ी इग्नोर करने की कोशिश करी, हमको ब्लॉक भी कर दिया, ये भी बोला कि आप तो व्यूज़ के लिए सारी चीज़ें कर रहे हो। गुड न्यूज़ is finally उन्होंने इस ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट को प्रेशर के अंदर आके यहाँ पर पब्लिश किया है। टाइम लगा करने में, लेकिन चलिए it's good कि फाइनली यहाँ पर निकल के आ गया, क्योंकि ये ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट थी। क्यों थी? क्योंकि WazirX के पास अगर आप देखेंगे 234 million dollars worth of crypto, वो तो हैकर चोरी करके यहाँ पर चला ही गया, लेकिन जो बचे हुए crypto थे approximately 300 million dollars worth of crypto, वो कौन से वॉलेट्स में कहाँ पर रखे हैं, सेफ है कि नहीं है, कहीं गलत काम के लिए यूज़ तो नहीं हो रहे हैं, ये जानना काफ़ी इंपॉर्टेंट था, जिसके लिए वॉलेट एड्रेसेस होना ज़रूरी था। अगर वो हमको दिखते हैं तो हम खुद पर्सनली चेक कर सकते हैं कि हो क्या रहा है। लेकिन फॉर सम रीज़न तीन महीने तक WazirX की टीम ने यहाँ पर यह सोचा कि बेटर ये है कि वो यहाँ पर रिवील नहीं करे। अब उन्होंने रिवील नहीं किया, लेकिन ऑन चेन चीज़ें हैं तो वो तो हम फाइंड आउट कर ही लेते हैं। जैसा हमने यहाँ पर एक्सपोज किया था कैसे WazirX यहाँ पर वॉलेट से ग्लोबल एक्सचेंज के ऊपर crypto मूव करा, तो कुछ वॉलेट्स निकाल लिए थे, ऑल्दो सारे नहीं थे, इसलिए इंपॉर्टेंट था कि WazirX इसको पब्लिश करे। एंड फाइनली यहाँ पर जाके जब सिंगापुर कोर्ट ने WazirX को बोला कि आप वॉलेट्स पब्लिश कीजिए, वहाँ पर भी 240,000 वॉलेट्स दिए in a way to manipulate people somehow, but वो भी मतलब it backfired. And finally जाके यहाँ पर WazirX ने प्रूफ ऑफ रिजर्व जो है उसको पब्लिश किया है। अब ये प्रूफ ऑफ रिजर्व के अंदर भी कुछ इंपॉर्टेंट कंसर्न्स हैं जो मैं आज के वीडियो में बात करूंगा, बट स्टिल सबसे पहले तो मैं बोलना चाहूंगा एक अच्छी चीज़ जो हुई है, एक ढंग की चीज़ जो इतने टाइम बाद देर लगा दी, बहुत कर दिया, वो ये है कि चलो फाइनली एक रिक्वेस्ट जिसके नाम पे ब्लॉक भी कर दिया, व्यूज़ का एलिगेशन भी लगा दिया, सारी चीज़ें कर दी, वो फाइनली WazirX ने यहाँ पर तीन महीने बाद पब्लिश करी है। अब अगर हम बात करेंगे यहाँ पर तो करंटली यहाँ पर जो प्रूफ ऑफ रिजर्व है वो WazirX की टीम ने यहाँ पर पब्लिश किया है, जहां पर उन्होंने यहाँ पर दिया है details for 300 million dollars worth of front, uh, funds. अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ देखने की ये कि टोटल यहाँ पर 157 million dollars worth of crypto जो हैं यूजर्स के, वो अभी भी वॉलेट्स के ऊपर रखे हैं, मतलब ऑन चेन वॉलेट्स के ऊपर है, ठीक है, जो यहाँ पर इस प्रूफ ऑफ रिजर्व के अंदर भी आप चेक कर सकते हैं अलग अलग टोकन्स। साथ में यहाँ पर 126 मिलियन, मतलब 127 मिलियन हमने रिवील किया था कैसे CoinSwitch की रिपोर्ट बोलती है 75 मिलियन इन्होंने ग्लोबल एक्सचेंज पे चालू, अ, ट्रांसफर किए हैं, तो वो नंबर 75 मिलियन नहीं था, इनफैक्ट उससे ज़्यादा था, around 127 million dollars worth of user के crypto यहाँ पर WazirX exchange ने ग्लोबल एक्सचेंज पे, मतलब इंटरनेशनल एक्सचेंज जो india के ज्यूरिसडिक्शन से बाहर हैं, वहाँ पर उन्होंने मूव किए। ये एक्सचेंजेस कौन से हैं? तो पहला अगर आप यहाँ पर एक्सचेंज देखेंगे वो यहाँ पर बन जाता है बायबिट, जो पहला एक्सचेंज है जिसके ऊपर around 98 million dollars, I don't know यहाँ पर नाम शो क्यों नहीं करा, लेकिन this is Bybit, around 98 million dollars worth of crypto जो है उन्होंने बायबिट एक्सचेंज के ऊपर यहाँ पर मूव कर दिया लोगों के। साथ में KuCOIN के ऊपर around 27 million dollars worth of crypto उन्होंने मूव कर दिए और उसके बाद Huobi के ऊपर 2.10 million dollars worth of crypto यहाँ पर, WazirX एक्सचेंज ने मूव किए 127। अब बात करें कि भैया इन्होंने crypto मूव क्यों किए, तो वैसे तो सीधी सी बात है, जब चोरी करते हो आप पकड़े जाते हो तो कुछ ना कुछ तो आपको बोलना पड़ता है। तो वहीं पर WazirX ने पहले तो किसी को बताया नहीं, क्योंकि यूजुअली आईडी जैसा हम बोल रहे हैं यूज़र के फंड होते हैं तो एक्सचेंज को बताना ज़रूरी होता है कि हम ग्लोबल एक्सचेंज पे मूव कर रहे हैं, इतने बड़े बड़े अमाउंट आपने मूव किए, कल को इन एक्सचेंज के साथ कुछ भी हो गया तो वहाँ पर रिस्पॉन्सिबल कौन होगा। तो आपको लोगों को इन्फॉर्म करना यहाँ पर ज़रूरी है, इस डिसीजन के ऊपर भी उनसे बात करनी ज़रूरी है, क्योंकि ये फंड आप बाहर के एक्सचेंज पे भेज रहे हैं, बायबिट पे, इंडिया पे रजिस्टर्ड भी नहीं है वो तो बेसिकली यहाँ पर, तो वो थोड़ा सा एक कंसर्न यहाँ पर बन जाता है। <clears throat> तो यहाँ पर आ, फिर भी WazirX ने ये यहाँ पर चीज़ करी है। उनका बोलना ये है कि अभी हम देखो कस्टडी प्रोवाइडर को ढूंढ रहे हैं, जब तक कस्टडी प्रोवाइडर मिलते नहीं है तो उनके अकॉर्डिंग उनको ये लगता है कि बेटर ये वॉलेट में रखने से ज़्यादा वो यहाँ पर इन फंड्स को ग्लोबल एक्सचेंज पर रखें। अब ये समझ में भी नहीं आता है कि आधे फंड तो वॉलेट्स में रखे हुए हैं, आधे फंड्स ग्लोबल एक्सचेंज में रखे हैं, कर क्या रहे हैं। लेकिन आपको पता है WazirX की चीज़ें सिंपल होती नहीं है, हमेशा कुछ बैकग्राउंड में कुछ गड़बड़ कर रहे होते हैं ये, लेकिन लोगों को शो कुछ और करते हैं। I hope ऐसा नहीं हो, लेकिन चीज़ें तो यहाँ पर ये रहती है। अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर यह भी कि WazirX ने फाइनली अपना प्रूफ ऑफ रिजर्व तो पब्लिश कर दिया, लेकिन वहाँ पर it's important to point out कि ये सारी चीज़ें जो पॉसिबल हुई हैं काफ़ी कम्युनिटी के कारण <clears throat> और जो लोग साथ में आए उनके कारण हुई है, जिन्होंने इस कंसर्न के ऊपर बार बार क्वेश्चन किया। जैसे अगर आप देखेंगे कम्युनिटी के कुछ लोग थे, जैसे एक यूज़र ने फ़कीर एक्स करके एक दिन के अंदर ही पूरा ये प्रूफ ऑफ रिजर्व बना दिया था WazirX के लिए, साथ में कॉइन स्विच कुबेर जिन्होंने इन सारी चीज़ों को भी हाईलाइट किया और उन्होंने भी बना दिया। तो उसके बाद प्रेशर बन गया था WazirX के ऊपर कि वो पब्लिश यहाँ पर करें, तो अब उन्होंने कर दिया, क्योंकि यही बन रहा था कि बाकी लोगों ने कर दिया, आपको इतना टाइम क्यों लग रहा है। लेकिन अभी भी यहाँ पर अगर हम बात करें ना, ये जो फंड्स हैं, ये फंड्स इन्होंने यहाँ पर जो 157 ये बोल रहे हैं ऑन चेन रखे हुए हैं। एक चीज़ हमने रिसेंटली बताई थी कि कैसे Liminal ने अपनी रिपोर्ट को पब्लिश किया, इस 157 के अंदर भी अभी 50 मिलियन डॉलर्स वर्थ ऑफ जो crypto हैं वो उन्होंने Liminal के इंफ्रास्ट्रक्चर के थ्रू जो वॉलेट्स चल रहे हैं उसके ऊपर रखे हुए हैं। ऑल्दो Liminal का कोई कंट्रोल नहीं है, WazirX की टीम ही उसको कंट्रोल करती है, विड्रॉ कर सकती है, लेकिन स्टिल Liminal जिनको उन्होंने ब्लेम किया था कि उनका इंफ्रास्ट्रक्चर हमने यूज़ किया तो यूआई में प्रॉब्लम आ गई थी, तो हम उससे अपना कॉन्टैक्ट खत्म कर रहे हैं, अगस्त में बोला था उन्होंने। उसके बाद भी यूज़र के फंड फिर भी Liminal के इंफ्रास्ट्रक्चर के थ्रू वॉलेट में रखना है। ये एक और कंफ्यूजन जो यहाँ पर है बन जाता है। But anyways I feel overall it's good कि यहाँ पर फाइनली WazirX ने प्रूफ ऑफ रिजर्व को पब्लिश कर दिया है। बस कंसर्न ये बन जाता है कि यहाँ पर इन्होंने जो 127 million dollars worth of crypto ये ग्लोबल एक्सचेंज पे भेजे हैं और अलग अलग एक्सचेंज है, किस कारण से भेजे हैं कुछ नहीं पता। बोलने में WazirX वाले कुछ भी बोल सकते हैं कि हमको बस रखना था या हमको कुछ करना था, लेकिन एक्चुअल में बैकग्राउंड में क्या हो रहा है उसका वी हैव नो आइडिया. जैसे मैंने पहले भी बोला कि अलग अलग रीज़न हो सकते हैं, प्रॉब्ली अपना सरप्लस छुपाने के लिए या इनकी खुद के जो crypto थे उसको छुपाने के लिए, इनकी फैमिली के crypto छुपाने के लिए इस तरह से सेंड कर रहे हैं, वहाँ पर मूव कर रहे हैं। हो सकता है कि वहाँ पर जो है जिस price पे वो सेल करें वो डिफरेंट हो और एक्चुअली में लोगों को शो करें डिफरेंट हो, या कुछ ना कुछ भी हो सकता है, we don't know. And WazirX को देख के एक चीज़ जो हमने रियलाइज़ करी है पिछले तीन महीने में कि WazirX ट्रांसपेरेंसी के नाम पे झूठ बहुत बोलते हैं और मिसलीड करने की कोशिश बहुत करते हैं, तो उनकी बातों पे तो बिल्कुल ट्रस्ट यहाँ पर नहीं कर सकते। इसलिए इंपॉर्टेंट है यहाँ पर लोगों का जो पैसा है उस पर हम नज़र रखें और रेगुलरली उसके ऊपर क्वेश्चन भी करते रहें, क्योंकि अगर हम क्वेश्चन करेंगे ना तो ये ध्यान रखेंगे कि गड़बड़ ये कहीं पर नहीं करेगी, ताकि इनको पता रहे कि भाई अगर हमने कुछ गड़बड़ करी तो लोग यहाँ पर पकड़ लेंगे। इसलिए हम भी यहाँ पर पॉइंट आउट करते रहते हैं और आप भी पॉइंट आउट यहाँ पर करते रहिएगा, ठीक है। 127 आई होप कुछ गड़बड़ नहीं करें, बाकी विल बी देयर. तो मैं तो ट्रैक व्रैक पूरा कोशिश करूँगा अपनी तरफ से जिस लेवल से करता हूँ, ताकि गड़बड़ नहीं हो तो अच्छा है, लेकिन अगर कोई गुंजाइश है तो वो हम सामने लेके आए। ऐसा नहीं हो WazirX सोचे कि वो <laughs> निकल जाए छुप जाए। बट स्टिल अभी अगर हम देखेंगे इनिशियली जब ये WazirX का हैक हुआ था तो कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर हमने बात करी थी, कुछ चीज़ें जो हमने मांगी थी WazirX से कि यूज़र के हित में वो देनी चाहिए, वो देते तो कोई प्रॉब्लम नहीं थी, मतलब कोई गलत चीज़ नहीं थी, वो यूज़र के ट्रस्ट के लिए अच्छा रहता अगर ये स्टार्टिंग से ही करते, लेकिन फॉर सम रीज़न उन्होंने उसको इग्नोर ही किया फॉर सम रीज़न। एंड उसमें से कुछ इन्फॉर्मेशन जो सामने निकल के, जैसे अगर हम देखेंगे अभी भी जो टोटल मिसमैच बनता है हैक्ड फंड्स और जो बचे हुए फंड है, जो इन्होंने नंबर्स दिए हैं वो फिर भी बनते नहीं हैं। 42-43% आता है जो इनिशियल अपने ब्लॉग में भी दिया था, फिर बाद में चेंज करके एडिट कर दिया इन्होंने, तो वहाँ पर क्या गड़बड़ी उसको लेके अभी तक आंसर मिला नहीं है। जिस सरप्लस की हम बात करते हैं तो पहले तो बोलते थे सरप्लस है, जब हमने क्वेश्चन किया तो बोलते कि नहीं सरप्लस नहीं था, तो यहाँ पर भी एक गड़बड़ हुई है अब जिसका आइडिया नहीं है, या तो पहले झूठ बोल रहे थे या अब झूठ बोल रहे हैं ये सरप्लस क्योंकि लोगों के साथ शेयर नहीं करना चाहते हैं, तो वो भी एक कंसर्न बनता है जिसके ऊपर we need some investigation something, क्योंकि गड़बड़ है यहाँ पर। साथ में यहाँ पर अभी blockchain addresses for remaining crypto जो हम मांग रहे थे ये फाइनली जाके उन्होंने फुलफिल कर दिया, जहाँ पर उन्होंने शेयर किया, लेकिन कंसर्न इज आधे से ज़्यादा आधे जो फंड है वो तो ग्लोबल एक्सचेंज पे चले गए, तो ट्रैक करना इतना आसान यहाँ पर नहीं होगा। लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज़ अभी भी जो है, WazirX की टीम ने आदत बना ली है कि लोगों के पैसे को अपने पैसे ही वो समझते हैं, मतलब हैक वगैरह हो गया, सारी चीज़ें हो गई, वो तो ठीक है, लेकिन इन्होंने जब हैक हुआ था ना, हैक होने के बाद सबसे पहली चीज़ क्या करी, इन्होंने डिपॉजिट्स जो हैं उनको ऊपर रखा, विड्रॉल्स को बंद कर दिया और साथ में अपने प्रूफ ऑफ रिजर्व को डिसेबल कर दिया, ठीक है, और साथ में यहाँ पर आईएनआर डिपॉजिट भी ले रहे थे। अब जिन लोगों ने आईएनआर डिपॉजिट किए हैक के बाद, उनके जब विड्रॉल की बात है, क्योंकि वो तो हैक में इंपैक्टेड नहीं थे या लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी ने जो फ्रीज किए थे उसमें इंपैक्टेड नहीं थे, लेकिन फिर भी WazirX ने उनके 34% फंड जो हैं वो सम रीजन यहाँ पर फ्रीज किए हुए हैं और तीन महीने तक अभी तक करे हुए हैं, जबकि बार बार बोलते हैं, लास्ट टाउन हॉल में बोला था एक दो हफ्ते में फिक्स करेंगे, अभी भी नहीं किया। तो इनका पता नहीं क्या सिस्टम है, अभी तक इन्होंने क्यों फ्रीज किए हुए हैं। तो आई होप अब WazirX जो इसके ऊपर भी फोकस करें और जिन लोगों के 34% फंड जो उन्होंने फ्रीज कर रखे हैं आईएनआर, जिन्होंने पोस्ट हैक के बाद डिपॉजिट किया, एटलीस्ट वो तो यहाँ पर उनको वापस दे दें। ये तो मतलब इसका तो कोई सेंस ही नहीं बनता होल्ड करने का, फिर भी जबरदस्ती यहाँ पर रखे हुए हैं। खुद के लोगों के फंड तो रोक लेते हैं, लेकिन खुद के यूज़ के लिए एक्सपेंस के नाम पे 100 करोड़ जब निकालने होते हैं तो खुद की जेब से नहीं निकालते हैं, वो भी लोगों के फंड में से यहाँ पर निकाल लेते हैं, वहाँ पर दो बार नहीं सोचते हैं। तो इसके ऊपर वो फोकस करें। साथ में जैसा हम बात करें, ये पूरा इंसिडेंट हुआ, यहाँ पर सबसे ज़्यादा पेनलाइज हो रहे हैं लोग, लोगों के पैसे गए, लोगों के पैसों को लेकर जवाब नहीं है, जिन्होंने हैक के बाद डिपॉजिट किया वो भी यहाँ पर फ्रीज हो रखे हैं उसमें 34%, और साथ में उन्हीं के पैसे यहाँ पर यूज़ करके एक्सपेंस कर रहे हैं। लेकिन WazirX की टीम की तरफ से एक रुपए का कंट्रीब्यूशन कहीं से भी नहीं आया। सरप्लस भी गायब हो गया, इनका कुछ इनकम भी नहीं थी, कुछ चीज़ें भी नहीं थी, मतलब इनकी तरफ से zero zero commitment, zero investment है। पूरा पैसा जो है ये लोगों के मतलब फ्रीली यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं, तो उसको लेके भी जवाब नहीं है। आई थिंक ये क्वेश्चन होना चाहिए। साथ में यहाँ पर जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है जो प्रीवियसली हमने रिवील किया था, कैसे उसके अंदर मिसमैच है, एक साल में तो कितने बड़ा रेवेन्यू दिखा रहे हैं मार्केट एक्सपेंस के साथ, अगले साल के फॉलोइंग साल में रेवेन्यू चेंज कर रहे हैं, तो उसको लेकर भी डिटेल फाइनेंशियल स्टेटमेंट चाहिए। और वो जो स्टेटमेंट्स इन्होंने इनिशियली भी पब्लिश करी थी सी ए स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग, ज़्यादातर लोगों ने ये बोला कि वो मजाक है, बेसिकली दिख रहा है कि चीज़ों को छुपाने के लिए फाइनेंशियल स्टेटमेंट आई है। ऑल कोर्ट ने भी बोल दिया कि और डिटेल में पब्लिश करें, तो आई होप आने वाले टाइम पर जब वो आती है फाइनेंशियल स्टेटमेंट तो we look into it, कुछ गड़बड़ नहीं हो और सही हो, होप तो ये करते हैं, लेकिन हर बार WazirX वैसे डिसअपॉइंट ही कर देता है यहाँ पर। और साथ में आई वुड से अभी जो हंड्रेड करोड़ रुपीज़ यहाँ पर WazirX ने निकाले हैं उसको लेके एक्सपेंडिचर की स्टेटमेंट कि आप कहाँ पर किसे स्पेंड कर रहे हो, क्योंकि इन्होंने निकाल तो लिए, अब कहाँ पर किस चीज़ के लिए स्पेंड कर रहे हैं वो हमको कैसे पता चलेगा, तो उसको लेके भी स्टेटमेंट पब्लिश करनी ज़रूरी है ताकि पता रहे, क्योंकि ये पैसा WazirX का नहीं है, उनके प्रॉफिट का कमाया हुआ नहीं है, ये लोगों का पैसा है जिनके ऑलरेडी हैक होके फंड चले गए और ज़बरदस्ती आपने निकाल लिया, तो कहाँ पर किधर खर्च कर रहे हो एक्सपेंस के नाम पे, उसकी भी डिटेल पब्लिश करनी ज़रूरी है, क्योंकि WazirX की जैसी हिस्ट्री है गड़बड़ करने में कहीं पर भी गड़बड़ कर सकते हैं, तो जब तक ये डिटेल्स हम नहीं मांगेंगे तो प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसलिए भी WazirX की अगर आप सीओसी हो या सीओसी नहीं भी हो तो ये कुछ क्वेश्चंस हैं, अगर आप पूछोगे वो बेटर रहेगा। एंड ये पूरा जो एफर्ट है, ये एफर्ट WazirX के अगेंस्ट में नहीं है, ये एफर्ट इसलिए है और डिटेल्स इसलिए मांग रहे हैं ताकि यहाँ पर लोगों के जो पैसे हैं उसको लेके कोई और भद्दा मजाक WazirX यहाँ पर नहीं करे और वो सेफ रहे। और अगर हम ये क्वेश्चन पूछेंगे ना तो गड़बड़ करने से पहले भी वो दस बार सोचेंगे। मेन फोकस यहाँ पर ये लोगों के जो बचे हुए पैसे हैं एटलीस्ट वो वापस मिले और उसके अंदर कुछ धांधली जो है वो WazirX की तरफ से नहीं हो जाए, क्योंकि हरकतें तो पिछले तीन महीने से वही है। इसी कारण से ये क्वेश्चन मैं रिक्वेस्ट करूंगा सीओसी मेंबर्स जो हैं वो भी पिकअप करें। अगर आपको नहीं पता है तो you can also personally message me on Twitter, आपका नाम रिवील नहीं करूंगा, एवरीथिंग विल बी एकदम सेफ रखूंगा मैं आपसे, मैं आपको शेयर कर सकता हूँ, सो दैट अगर आपके पास क्वेश्चन नहीं है तो मैं आपको दे सकता हूँ कि आप ये क्वेश्चन पूछो ताकि वो यूजर परस्पेक्टिव से कहीं हेल्प हो पाए और थोड़ा सा ट्रांसपेरेंसी यहाँ पर लेके आ जाए। साथ में एज ए यूज़र जो लोग यहाँ पर इतने टाइम से तीन महीने से साथ दे रहे हैं और आवाज़ उठा रहे हैं, कंटिन्यू रखिए उस चीज़ को लेके जब तक कि पैसे पूरे यहाँ पर मिलते नहीं है। मैं तो आवाज़ उठा ही रहा हूँ, पॉइंट आउट कर भी रहा हूँ मिस्टेक्स को, और आगे भी इस चीज़ के ऊपर आवाज़ उठाता रहूँगा एंड तक, जब तक लोगों के पैसे जो है वापस यहाँ पर मिलते नहीं। तो गाइज आज के वीडियो में ओवरऑल यही update है। Do like, do subscribe. Transparency report publish हो गई, सबसे बड़ी news है। अब ऑल्दो आई जैसी भी है, मतलब इतना कोई बढ़िया भी चीज़ उसमें नहीं है, बट स्टिल फाइनली एक चीज़ को तो इन्होंने यहाँ पर कंप्लीट किया, बाकी चीज़ों को भी करें एंड जल्दी से जल्दी आई होप इस साल के खत्म होने से पहले लोगों के फंड यहाँ पर वापस दे दें, उसको और डिले करने की कोशिश यहाँ पर नहीं करें। तो आज की वीडियो में गाइस इतना ही, बाकी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and take care, see you guys, bye bye.